So what's up guys, welcome back to Before Purchasing इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Best Diswashers के बारे में और साथी साथ ऐसे कुछ पॉइंट्स के बारे में जो कि आप के लिए जानने बहुत जरूरी है कोई भी dishwasher को purchase करने से पहले इस वीडियो के अंदर मैंने 5 Best Diswashers को लिस्ट किया है और साथी साथ हम इन 5 ओडिश्वाशर के प्रोज और कॉंस के बारे में भी जरूर बात करेंगे जिससे कि आप अपने डिसीजन को और बेटर कर पाएं और एक अच्छा dishwasher आप purchase कर पाएं अगर उन सभी के बारे में बात करने से पहले अगर आप before purchasing पर पहली बार आएं तो आपने subscribe करना है बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है जिससे कि आप कोई भी notification को miss न करें और जो भी dishwashers इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ उन सभी के links आपको description में मिल देंगे आप उनको जरूर चेक कर सकते है हमारा point number one आता है आपके dishwasher की capacity यानि कि एक washing cycle के अंदर आपका dishwasher कितने बरतन को साफ कर सकता है ये totally depend करता है उसके size के उपर और वो आपको choose करना चाहिए आपके family members को देखते हुए अगर आपके family 3 से 4 लोग की है तो आपको 8 place settings wallet dishwasher purchase करना चाहिए और अगर आपकी family 5 to 6 members की है तो आपको 12 place settings wallet dishwasher purchase करना चाहिए और similarly अगर इस से ज़ादा members की family है तो आप 14 place settings की तरफ भी जरूर जा सकते है अगर हम इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो के अंदर मैंने तीनो place settings wallet dishwasher को include किया है हमारा point number second आता है आपके dishwasher का material याने कि आपके dishwasher की जो body है और build quality है वो stainless steel की बनी होनी चाहिए जिससे की वो long lasting हो सके और guys यहाँ पर मैं सिर्फ outer material की बात नहीं कर रहा हूँ मैं उसके inner material की भी बात कर रहा हूँ वो भी stainless steel से ही बना होना चाहिए और जो भी dishwasher मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला है उन सभी के अंदर stainless steel material यूज किया गया है हमारा point number third आता है water or electricity consumption अगर आप market में कोई भी dishwasher purchase करने जा रहे है तो आपको उसकी water consumption और electricity consumption दोनों को चेक करना बहुत ज़रूरी है और गाइज जनरली एक washing cycle के अंदर 8 से 10 लीटर पानी का यूज किया जाता है और उसी पानी को dishwasher के अंदर लगे हुए filter recycle करते रहते हैं और गाइज अगर मैं आपर electricity consumption के बारे में बात करूं तो जनरली जो dishwasher होते हैं वो 0.8 kilowatt से लेकर 1.2 kilowatt तक energy consume करते हैं per washing cycle हमारा next और most important point जिसको काफी जादा लोग ignore करते हैं वो आता है आपके dishwasher के noise levels अगर आपके dishwasher के noise levels 50 decibels से जादा हैं तो वो आपके लिए problem create कर सकता है और अगर हम इस वीडियो की बात करके चलें तो इस वीडियो के अंदर मैंने वो ही dishwasher include किये हैं जिनके noise levels 50 decibels से कम है हमारा last और most important point आता है after sales service किसी भी brand का dishwasher पर्चेश करने से पहले आपको उसकी after sales service अपने एरिया के अंदर जरूर चेक करने चाहिए यह थे कुछ points जो कि आपको अधान में रखने जरूरी है और साथी साथ अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं अपने top 5 best dishwashers के बारे में जो कि इंडियन मार्केट में available हैं नम्मर फिफ्थ पर हमारे list में आपर आता है वोल्टास बैको का 8 place dishwasher इसके अंदर आपको 6 wash programs देखने को मिलने वाले हैं और वोल्टास के इस dishwasher के अंदर आपको digital motor दी गई है और साथी साथ यहाँ पर आपको eco mode और 30 minute modes जैसे feature भी देखने को मिलने वाले हैं वोल्टास का यह model पर wash cycle के अंदर 8 liter पानी यूज़ करता है और साथी साथ अगर मैं आपर wash programs के time की बात करूँ तो वो minimum 35 minutes दिया गया है अगर maximum की बात करी जाए तो वो 3 hours का दिया गया है 1300 watt की काफी powerful motor इसके अंदर आपको दी गई है और साथी साथ अगर मैं इसके noise levels की बारे में बात करूँ तो वो 49 decibels के हैं यहां पर warranty period की बात करें तो 2 years की product warranty और साथी साथ 5 years की motor warranty वोल्टास की तरफ से यहां पर आपको दी जाती है प्राइस की बात करों तो 20,000 रूपीस के एप्रॉक्स आप इसको easily purchase कर सकते हैं लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा कॉन यह है यहां पर आप जादा बड़े बरतन इसके अंदर नहीं दो पाएंगे लेकिन अगर आपकी family 3 से 4 लोगों की है तो यह एक perfect choice होने वाली है नमबर 4 पर हमारे लिस्ट में आप आता है IFB की तरफ से 12 place setting dishwasher इसके अगर मैं features के बारे में बात करूँ तो यहां पर आपको flexible half load का feature दिया गया है साथी साथ quick wash program इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है और IFB के इस dishwasher के अंदर आपको steam dyeing और eco wash जैसे features भी देखने को मिलने वाले है साथी साथ यहां पर आपको time delay का option भी दिया गया है IFB का यह dishwasher per wash cycle के अंदर 9 liters water consume करता है और साथी साथ अगर मैं इसके noise levels के बारे में बात करूँ तो वो 49 decibels के हैं अगर हम यहां पर warranty period की बात करें तो यहां पर आपको 2 years की product warranty IFB की तरफ से दी गई है और साथी साथ अगर इसके price के बारे में बात करी जाए तो आप इसको 38,000 लूपी के एप रॉक्स discount के बाद easily purchase कर सकते हैं एक छोटा सा कौन अगर मुझे इस IFB की dishwasher के बारे में बताना हो तो वो यह है कि IFB की after sales service कुछ areas के अंदर अच्छी नहीं है आप अपने एरिया के अंदर IFB की service को चेक करें उसके बाद ही आप इसको purchase करने का decision लें पर हमारे list में यहाँ पर आता है Faber की तरफ से 12 place setting dishwasher Faber के इस dishwasher के अंदर आपको 6 wash programs मिलने वाले हैं और साथी साथ height adjustable racks इसके अंदर आपको दिये जाने वाले हैं अगर मैं इसके special features के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको 90 minutes wash program का feature दिया गया है hygienic cleaning का option आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है और साथी साथ electronic push button का option भी सके अंदर आपको दिया जाने वाला है यह dishwasher 10 से लेकर 17 liters तक पानी यूज करता है per wash program और यह depend करता है कि आप कौन सा wash program यूज कर रहे है और साथी साथ अगर यहाँ पर warranty period की बात करी जाए तो फैबर की तरफ से यहाँ पर आपको 2 years की warranty मिल जाती है और अगर यहाँ पर प्राइस की बात करी जाए तो 28,000 रूपी के एप्रॉक्स discount के बाद आप इसको easily purchase कर पाएंगे एक budget friendly product है लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा कौन यह है कि यह थोड़ा सा जादा टाइम लेता है आपके बरतन को wash करने में लेकिन अगर आपकी एक medium size family है तो यह आपके लिए एक perfect dishwasher हो सकता है नमबर second dishwasher हमारी लिस्ट में आपर आता है बोश की तरफ से इसके अगर मैं special features के बारे में बात करूं तो है आपर आपको eco silence drive का फीचर दिया गया है glass care system available है और साथी साथ dosage assistant का भी feature है आपको दिया जाने वाला है six wash programs इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं जिनको आप अपनी needs के according अलग अलग तरीके से use कर पाएंगे और guys यह एक IoT enabled dishwasher है यानि कि आप इसको अपने smart phone से भी control कर पाएंगे wash का यह dishwasher Indian utensils के हिसाब से perfect है और अगर आपके एक medium या फे large size family है तो यह dishwasher आपके लिए एक perfect option है अगर यहाँ पर प्राइस की बात करी जाए तो 13 place का model यहाँ पर आपको 36,000 रूपीस के अपरोक्स discount के बाद easily मिल जाएगा तो 2 years की product warranty और 7-10 years की inner tub warranty यहाँ पर आपको बोश की तरफ से दी जाती है लेकिन इसके अंदर मुझे एक छोटा सा कौन यह दिखाई देता है कि इसकी जो price है वो थोड़ी सी जादा है लेकिन अगर आप बोश के इस dishwasher को अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इसकी तरफ जरूर जाए सबी लिंक्स आपको description मिलेंगे आप उनको जरूर चेक कर सकते हैं finally guys हम अपने number one dishwasher के बारे में बात करते हैं जो कि यहाँ पर आता है LG की तरफ से LG का 14 place settings dishwasher इसके अंदर आपको nine wash programs देखने को मिलने वाले है साथी साथ यहाँ पर आपको quad wash का feature भी दिया गया है 45 decibels के काफी low noise levels इसके अंदर आपको मिलने वाले है और साथी साथ अकर motor की बात करी जाए तो वो direct drive motor इसके अंदर दी गई है एक free standing dishwasher में से एक है यह dishwasher एक wifi enabled dishwasher है जिसके अंदर आपको child log feature भी दिया गया है और साथी साथ इसको आप smart thing you app से भी control कर सकते हैं LG का यह dishwasher 9 liters पानी यूज करता है per wash cycle के अंदर और साथी साथ 1600 watt की motor इसके अंदर आपको मिलने वाली है medium याफिल large size family के लिए एक perfect product है और अगर यहां पर प्राइस की बात करी जाए तो 48,000 रूपीज के एपरोक्स डिसकाउंट के बाद यह LG का dishwasher आपको easily मिल जाता है 2 years की product warranty और 10 years की motor warranty LG की तरफ से यहां पर आपको मिल जाती है लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा कौन यह है कि यह product थोड़ा सा overpriced है और साती साथ इसके अंदर आपको memory restore का feature भी नहीं दिया गया है इसके बावजूद भी इस product को आप जरूर consider कर सकते हैं क्योंकि इंडिया नाउस ओल्ड के हिसाब से यह काफी अच्छा product है इस video को guys एक छोटा सा like जरूर करें अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप नीचे comments में पूछ सकते हैं और साथी साथ अगर आपने अभी तक before purchasing का telegram channel join नहीं किया है तो description में पहला link दिया गया है उससे जाकर आप जरूर जोइन कर सकते हैं